नमस्कार दर्शकों, मैं हूं भगवती प्रसाद पुरोहित एडवोकेट और आप देख रहे हैं यूट्यूब का कानूनी ज्ञान चैनल। दर्शकों, आज का विषय आपके लिए बड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है और बड़ा महत्वपूर्ण है। दर्शकों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि यदि कोई शिशु अपनी माँ की गर्भ में पल रहा है तो ऐसी स्थिति में उसको अपनी प्रॉपर्टी में क्या अधिकार रहेंगे। अर्थात मेरे कहने का आशय ये है कि यदि कोई शिशु अपनी माँ की गर्भ में पल रहा है और ऐसी स्थिति में उसके पिता की या उसके पिता सहित अन्य पूर्वजों की मृत्यु हो जाती है तो ऐसी स्थिति में उस गर्भ में पल रहे शिशु के संपत्ति में क्या अधिकार रहेंगे। तो देखिए दर्शकों, काल्पनिक नामों के माध्यम से हम इस बात को समझने वाले हैं कि कोई शिशु यदि अपनी माँ की गर्भ में पल रहा है तो उस शिशु को उसके पिता की संपत्ति में या उसके पूर्वजों की संपत्ति में किस प्रकार के अधिकार हो सकते हैं। तो यहाँ पर हम सबसे पहला काल्पनिक नाम जो समझने वाले हैं वह है धन्नालाल। धन्नालाल एक मूल पुरुष है जिसकी पत्नी का नाम रामकली बाई है और रामकली बाई और धन्नालाल का एक पुत्र है जिसका नाम पन्नालाल है। ठीक है, अब होता यह है कि धन्नालाल जो है इसके नाम पर किसी गांव में बारह बीघा जमीन है। अब जो बारह बीघा जमीन है उस संपत्ति की धन्नालाल जो है अपने जीवन काल में किसी को वसीयत नहीं करता है। अब देखिए, धन्नालाल जो है वह वसीयत नहीं करता है उस बारह बीघा जमीन की और उस धन्नालाल की मृत्यु हो जाती है। लेकिन यहाँ पर एक विशेष बात समझने की यह है कि जब धन्नालाल की मृत्यु होती है तो उससे पूर्व ही धन्नालाल की पत्नी जो रामकली बाई है उसकी गर्भ में धन्नालाल का ही एक शिशु पल रहा होता है, शिशु अर्थात बच्चा पल रहा होता है। लेकिन जब धन्नालाल की मृत्यु होती है उस समय जो है धन्नालाल के वारिस में धन्नालाल की पत्नी रामकली बाई और धन्नालाल का पुत्र पन्नालाल जीवित रहते हैं। अब ऐसी स्थिति में क्या होता है कि धन्नालाल जब अपनी बारह बीघा जमीन पीछे छोड़कर मरता है, अर्थात उसकी मृत्यु के समय उसके उसके नाम पर बारह बीघा जमीन रहती है, उस बारह बीघा जमीन पर रामकली बाई और पन्नालाल जो कि धन्नालाल का ही पुत्र है, दोनों नामांतरण के लिए तहसीलदार महोदय को आवेदन पत्र प्रस्तुत कर देते हैं। अब ऐसी स्थिति में क्या होता है कि तहसीलदार महोदय मौजा पटवारी महोदय से वारिस की रिपोर्ट आहूत करते हैं, अर्थात बुलवाते हैं, और वारिस की रिपोर्ट में यह आता है कि धन्नालाल की मृत्यु हो चुकी है और धन्नालाल के वारिस में उसका पुत्र पन्नालाल और रामकली बाई ही जीवित है। ऐसी स्थिति में तहसीलदार महोदय उस रिपोर्ट के आधार पर पन्नालाल और रामकली बाई का नामांतरण स्वीकृत कर देते हैं। उन दोनों का नामांतरण होने के बाद में पन्नालाल और रामकली बाई जो है उस बारह बीघा जमीन का बंटवारा करवाने के लिए तहसीलदार महोदय को, अर्थात विभाजन करवाने के लिए तहसीलदार महोदय को मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता की धारा एक सौ अठहत्तर के तहत आवेदन पत्र प्रस्तुत कर देते हैं। अब जब आवेदन पत्र प्रस्तुत करते हैं तो पटवारी महोदय के द्वारा प्रतिवेदन अर्थात फर्द प्रस्तुत की जाती है, जिसमें यह आता है कि इन दोनों व्यक्तियों का समान इसमें हिस्सा है और छः छः बीघा जो जमीन है दोनों लोग उसमें से आपस में बांट लेते हैं और छः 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 बीघा जमीन पन्नालाल को प्राप्त हो जाती है और छः बीघा जमीन जो है वह रामकली बाई को प्राप्त हो जाती है। अब देखिए उसके बाद में क्या होता है कि जो शिशु रामकली बाई की गर्भ में पल रहा था उसका जन्म हो जाता है, जिसका कि हम काल्पनिक नाम के माध्यम से समझ रहे हैं कि उसका नाम रामलाल रखा जाता है। अब ऐसी स्थिति में रामलाल जो है उसकी जो भूमि थी, उसके पिता की जो भूमि थी, उसको तो उसके जन्म से पूर्व ही पन्नालाल ने और रामकली बाई ने आपस में बांट ली है। अब ऐसी स्थिति में रामलाल क्या कर सकता है? तो देखिए दर्शकों, इसके लिए हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम की धारा 20 में प्रावधान दिए गए हैं कि ऐसी स्थिति में उस व्यक्ति को जो कि उसके पिता की मृत्यु के समय अर्थात उसके पिता की मृत्यु से पूर्व ही उसकी माँ की गर्भ में आ चुका था और उसकी माँ की गर्भ में पल रहा था और उसकी पिता की मृत्यु हो चुकी है, तो उसके पिता की संपत्ति में या उसके पूर्वजों की संपत्ति में उसको किस प्रकार के अधिकार प्राप्त हो सकते हैं, उसको हम अभी आगे जान लेते हैं। तो देखिए, हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम की धारा 20 कहती है कि गर्भ स्थित अपत्य का अधिकार अर्थात गर्भ में पल रहे शिशु का अधिकार, जो अपत्य निर्वसीयति की मृत्यु के समय गर्भ में स्थित था और जो तत्पश्चात जीवित पैदा हुआ हो, उसके निर्वसीयति की विरासत के विषय में वही अधिकार होंगे जो उसके होते यदि वह निर्वसीयति की मृत्यु के पूर्व पैदा हुआ होता, और ऐसी दशा में विरासत निर्वसीयति की मृत्यु की तारीख से उसमें निहित समझी जाएगी। तो देखिए दर्शकों, इसका मतलब यह होता है कि कोई भी शिशु अपने माँ की गर्भ में अपने पिता की मृत्यु से पूर्व आ चुका है और अपने पिता की मृत्यु के बाद में उस बच्चे का जन्म होता है, वो बच्चा भी हो सकता है, बच्ची भी हो सकती है, उसका जन्म होता है और उसके पिता जो है अपने जीवन काल में अपनी संपत्ति की किसी अन्य व्यक्ति को वसीयत नहीं करते हैं, तो उस संपत्ति में उस शिशु को जो कि उसके पिता की मृत्यु के बाद में जन्म लेता है, उस शिशु को वे ही अधिकार प्राप्त रहेंगे। इसी स्थिति में यह माना जाएगा कि उस शिशु का जन्म उसके पिता के जीवन काल में ही हो चुका था और उसको उसी प्रकार से अधिकार प्राप्त होंगे जैसे कि उसने अपने पिता की मृत्यु से पूर्व ही जन्म ले लिया था। अर्थात मेरे कहने का आशय यह है कि यदि रामकली बाई ने और पन्नालाल ने मिलकर के धन्नालाल की संपत्ति को एक बटा दो प्राप्त कर लिया है, तो ऐसी स्थिति में जो रामलाल जो है जिसने जन्म लिया है वह रामलाल भी उस संपत्ति को क्लेम कर सकता है और उस बारह बीघा जमीन को एक बटा तीन में प्राप्त कर सकता है। अर्थात दर्शकों, मेरे कहने का आशय यह है कि जब रामलाल का जन्म हो चुका है बाद में, तो ऐसी स्थिति में रामलाल सिविल सूट फाइल कर सकता है रामकली बाई और पन्नालाल के विरुद्ध, और उस संपत्ति को 12 बीघा संपत्ति को एक बटा तीन में विभाजित करवाने के लिए न्यायालय से जो है निवेदन कर सकता है। और ऐसी स्थिति में यदि रामलाल जो है वह यह साबित कर देता है कि धन्नालाल की मृत्यु से पूर्व ही वह उसकी माँ की जो है गर्भ में आ चुका था, तो ऐसी स्थिति में न्यायालय के द्वारा उस रामलाल को भी उस धन्नालाल का समान वारिस माना जाएगा, जैसा कि पन्नालाल को और रामकली बाई को माना जाता है। और ऐसी स्थिति में जो 12 बीघा जमीन है उसमें से एक बटा तीन अर्थात वन थर्ड रामलाल को भी प्राप्त होगा। तो दर्शकों, मैं विश्वास रखता हूं कि आज की दी गई जानकारी आपके लिए महत्वपूर्ण रही होगी। अच्छी लगी हो तो अधिक से अधिक लोगों तक इसको शेयर कर दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।